गुलग्राम के सेक्टर 56 अलकनन्दा अपार्टमेंट में 13 महीने की मासूम बच्ची के साथ नाबालिक मेड ने मार पीठी जिसमें मासूम बच्ची को गंभीर चोटे आई हैं फिलहाल इस पूरे मामले में नाबालिक मेड और मकान माले के खिलाफ केस दर्च कर लिया गया है यह खबर उन माबाप के लिए बड़े एहम है जो अक्सर मेड के सहारे अपने बच्चों को घर पर अकिला छोड़ देते हैं दसल सेक्टर 56 अरकननदा अपार्टमेंट से एक ऐसी खबर सामने आई जहां 13 महीने की मासूम बच्ची के साथ एक नाबालिक मेड ने बेरहमी से मार पिटाई की इस दोरान बच्चे के शरीर पर कई गंभीर चोटे आई 13 महीने की इस मासूम बच्ची के माता-पेता ने अपनी बच्ची की देख भाल के लिए एक नाबालिक मेड को केर तेकर की तौर पर रखा लेकिन जब घर पर माबाप नहीं हुआ करते तो नाबालिक मेड बच्ची के साथ बुरी तरह मार पिटाई करती ये सक्टर 56 पुलस्टेशन के इलाके में एक शिकायत प्राप्ट हुई थी कि एक 13 महीने की बच्ची के लिए एक दूसरी बच्ची जो लग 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 14 साल की थी उसको केर टेकर रखा गया था और उस बच्ची के साथ उसने मारपीट की है और उसको काफी गंभीर चोटें आई हैं जिसके संबन्द में हमने केस रेजिस्टर कर लिया है 307 के तैट और उसमें उसको अदालत में हमने पेस कर दिया है बच्ची को जो जिसके खिलाफ शिकायत दी गई थी और उसके खिलाफ मासूम बच्ची के माबाप ने इसकी शिकायत सिक्ट 56 के थाने को दी है इसमें पुलिस ने नावालिक मेड के खलाफ मुगदमा दर्च कर लिया है लेकिन इस बीच मासूम बच्ची के माबाप ने जिस मेड को रखा वो 18 साल से कम उम्र की है इसी आरोप में खुद बच्ची के माबाप के खलाफ मुगदमा दर्च किया गया फिलाल इस पूरे मामने में मुगदमा दर्च कर आरोपी नावालिक मेड को जोनाल कोट में पीश किया गया पुलिस के और से लगातार लोगों से अपेल की जा रही है कि अगर कोई भी व्यक्ति अपने घर में मेड रखे तो उसकी वेरिफिकेशन कराइनी चाहिए और अठारा साल से कम उम्र के किसी भी नौकर या मेड को घर पर नौकरी पर नहीं रखना चाहिए टोटल नीउस के लिए गुर ग्राम से गोट्शन ग्रूवर की रिपोर्ट